तो आज की वीडियो में हम लोग यहाँ पर सीखेंगे कि जो हमारा जंगला होता है छत के ऊपर जो ओटीएस होता है, उस ओटीएस पर जो फाइबर की शीट लगाई जाती है, उस फाइबर की शीट को कैसे लगाते हैं। हमारे पास यहाँ पर देख सकते हो आप एक छः बाई सात का ये जंगला है और आप देख सकते हैं इस जंगले पे हमें फाइबर शीट लगानी है और ये फाइबर शीट जो है हम ऑलरेडी खरीद कर ला चुके हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है हमारी एक फाइबर शीट और इसको हम यहाँ पर ख़रीद कर ला चुके हैं। तो इसको मैं खोल कर आपको दिखा देता हूँ। तो ये है फाइबर शीट और इस फाइबर शीट को हम जंगले पर लगाएंगे। इसको हम ऐसे तो नहीं लगा सकते हैं क्योंकि ये आप देख सकते हैं इसके ऊपर एक छत बनानी होती है, वो छत यहाँ पर नहीं है। तो हमने एक ऑलरेडी छत बनाई हुई है, आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर। तो ये है देखिए दोस्तों, लोहे की हमने एक छत बनाई रखी है। इसके ऊपर हम लोग अभी फाइबर की शीट को लगाएंगे। तो फाइबर की शीट को लगाने के लिए आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर होल बनाए हुए हैं। तो ये जो होल है, इन होल्स में हम लोग पेंच लगाएंगे। इन पेचों से हम लोग इस फाइबर शीट को यहाँ पर लगा देंगे। फिर उसके बाद ये जो पत्तियों की छत है, यानी कि जो झोपड़ी है, इस झोपड़ी को उठा के उसके ऊपर रख देंगे जंगले के ऊपर और उसे स्क्रू से टाइट कर देंगे। तो पूरी झोपड़ी बन जाएगी और पूरी फाइबर की शीट लग जाएगी जंगले के ऊपर। तो अब शुरू करते हैं कि किस तरीके से हमें लगाना है। अब यहाँ पर हम लोग बोल्ट लगाने वाले हैं इस फाइबर शीट में। हमने पूरी फाइबर शीट को बिछा लिया है। अब लेकिन प्रॉब्लम ये है दोस्तों कि हम जब इस फाइबर शीट को इस पे लगा देते हैं तो बोल्ट के जो होल हमने किए थे वो आपको यहाँ पर कहीं पे भी दिखाई नहीं देंगे। तो आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर बोल्ट के कहीं पे भी निशान दिखाई नहीं देंगे। इसको देखने का एक ही तरीका है कि आप नीचे से एक दूसरा फ़ोन ले लीजिए और फ़ोन को इस तरीके से रखिए। अब देखिए यहाँ पर ये आपको बोल्ट का जो होल हमने किया था वो यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो अब इसको यहाँ नीचे रख लीजिए। उसके बाद इस तरह का एक सूजा लीजिए या फिर ड्रिल मशीन लीजिए। आप इस तरीके से इस पर यहाँ पर रखकर यहाँ पर थोड़ा सा इसको दबाइए, प्रेस करिए और थोड़ा घुमाइए, ये ऑटोमेटिक छेद होना स्टार्ट हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों ये पूरा छेद हो गया है। आप चाहें तो इसे ड्रिल मशीन की हेल्प से भी कर सकते हैं। इस तरह का पेंच लेना है आपको। ये पेंच आपको मार्केट में मिल जाएगा बहुत ही आसानी से। मोटरसाइकिल का जो ट्यूब होता है उसका हमने यहाँ पर ये बार्शर बनाया हुआ है। तो इसको ऐसे फंसाना है और यहाँ पर ऐसे रखकर यहाँ से पेंच आपको टाइट कर देना है। तो इस तरीके से जितने भी छेद हैं इसमें उन सभी में आप पेंच लगा दीजिए और आपकी फाइबर शीट बरसात में, हवा में कभी भी उड़ेगी नहीं, आंधी वगैरह में। अब एक चीज़ का और ध्यान रखें कि अगर आप पेंच कस रहे हैं तो बहुत ज़्यादा टाइट ना करें, क्योंकि बाद में फिर अगर कभी फाइबर शीट को चेंज करना हुआ तो खुलेगा नहीं, फिर जंग आ जाती है इसके ऊपर। तो इसी तरीके से आपको पूरी फाइबर शीट में पेंचों को लगा
देखिए किस तरीके से हमने यहाँ पर पेंच लगाए हुए हैं, जो मैं आपको अभी थोड़ी देर पहले वीडियो में बता रहा था कि ड्रिल मशीन की हेल्प से या फिर आप सूजे की हेल्प से भी इसे लगा सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे तरीके से ये जो झोपड़ी है यहाँ पर लग गई है। तो इस तरीके से दोस्तों आप आसानी से लगा सकते हैं जंगले के ऊपर फाइबर शीट को। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना एंड दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।